तो बच्चो अब यह है इसका second part 8 का यह कह रहा find the three consecutive odd integers the sum of whose square is 83 तो मैंने आपको बताया था कि consecutive odd integer odd integer के case में मैंने आपको बताया था previous question में क्या ले सकते है तो देखो let first odd integer को मैं क्या ले लेता हूं बच्चो 2x plus 1 second odd integer को मैं लेता हूं 2x plus 3 ठीक है और third odd integer को मैं ले सकता हूं बच्चो 2x plus 5 right तो बच्चो देखे मैंने तीनों consecutive odd integers ले लिए अब इन तीनों का सम यह 3 consecutive odd integers ले लिए है अब इन तीनों का सम का स्कवार किसके बराबर है 83 के बराबर है ठीक है तो चलो मैं इसको करता हूं तो यह हो जाए अगा 2x plus 1 का whole square plus 2x plus 3 का whole square plus 2x plus 5 का whole square equals to 83 बच्चों बस इसको मैं solve करता हूँ A plus B का whole square का formula लगा के तो यह हो जाएगा A square plus B square plus 2AB plus यह भी हो जाएगा A square plus B square plus 2AB फिर यह हो जाएगा बच्चों A square plus B square plus 2AB TX equals to 83 तो देखो मैंने इस फूरे को खोल चुका है अब बच्चों बस मैंने क्या करना है इसको add up कर लेना तो कितना आजाएगा बच्चों यह हो जाएगा 12x square plus 35 plus 36x equals to 83 बच्चों मैं इधर फेक देता हूँ तो यह हो जाएगा 12x square plus 36x minus 48 equals to 0 अब देखे बच्चों यह पूरा का 12 से हो रहा है डिवाइट बिल्कुल हो रहा है अब देखे यह हो जाएगा आपका x square plus 3x minus 4 equals to 0 यह मिर पे क्या आगई बच्चों एक solve करके एक quadratic आगई और हम मैं इसको solve करने वाल हूँ तो कितना आजाने वाल है देख लेते हैं तो यहाँ पे मैं solve कर लेता हूँ x square minus 3x sorry plus 3x minus 4 equals to 0 यह यह ठीक है अब मैं इसको solve करता हूँ इसको solve कर जाता है देखे तीन यहाँ पर 4 यहाँ पर obviously बात है मैंने आपको बता है अगर यहाँ पर 3 और यहाँ पर 4 है बिल्कुल आपने सामने वाल है तो मैं इसको ही लेता हूँ ठीक है तो मैं इसको ऐसे लेता हूँ कि यह positive में तो यह हो जाएगा 4 और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह इंटीजर इंटीजर में तो यह दोनों ही वैल्यू पॉसिबल है कोई यहां पर यहाँ पर यहाँ रखुँगा तो यहाँ पर यह आफे सवन यहाँ पर हम यह का इतना सभा में देखना है तो देखिए, मिरे पर 3 odd integers आ गया, अगर x की value 1 थी, और अब में यहाँ पर x की value अगर minus 4 है, तो क्या आने वाल है, देखिए, minus 8 plus 1 हो जाएगा, minus 7, यह हो जाएगा, minus 8 plus 3, तो 3, 4, 5, 6, 7, 8 हो जाएगा, कितना बच्चो, minus 5, और यहाँ पर रखूँगा, तो यह हो जाएगा, 5, 6, 7, 8 हो जाएगा, minus 3, तो देखिए, कितना easy है, यह questions, है ना, तो हमने अभी 9th कर लिया, आप हम, sorry, 8th कर लिया, आप हम 9th करते हैं, है ना,